Mithun Chakraborty को आया था ब्रेन स्ट्रोक, होश में आए एक्टर। शनिवार को बॉलीवुड के दिग्गज कलाकार मिथुन चक्रवर्ती को कोलकाता के अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। उन्होंने सीने में दर्द की शिकायत की थी। वहीं अब अस्पताल की ओर से मिथुन के स्वास्थ्य को लेकर अपडेट सामने आई है, जिसमें बताया गया है कि एक्टर को सेरेब्रल वेस्कुलर एक्सीडेंट यानी स्ट्रोक आया हुआ था। शनिवार सुबह बॉलीवुड के दिग्गज कलाकार मिथुन चक्रवर्ती को सीने में दर्द की शिकायत के बाद कोलकाता के अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था, जिसके बाद से अस्पताल की ओर से एक्टर के पल पल की खबरें उनके फैंस तक पहुंचाई जा रही हैं। इसी बीच एक बार फिर अस्पताल की ओर से एक्टर का हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया है, जिसमें बताया जा रहा है कि the Kashmir Files actor Mithun Chakraborty को ब्रेन स्ट्रोक आया था, जिसको मेडिकल की भाषा में सेरेब्रल वेस्कुलर एक्सीडेंट कहते हैं। साथ ही अस्पताल की ओर से बताया जा रहा है कि एक्टर अब पूरी तरह से होश में हैं और खतरे से बाहर हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक स्ट्रोक काफ़ी माइनर था, जिसका एक्टर को समय पर सही ट्रीटमेंट दिया गया, जिसके बाद अब उनकी हालत ठीक बताई जा रही है। अस्पताल की ओर से जारी हेल्थ बुलेटिन में बताया गया है कि एक्टर जब अस्पताल में भर्ती हुए थे तो उनके सिम्पटम को देखते हुए उनकी कई जांच की गई थी। इस दौरान एमआरआई भी कराया गया था, जिसमें पता चला कि उनको सेरेब्रल वेस्कुलर एक्सीडेंट यानी ब्रेन स्ट्रोक आया था। हालांकि एक्टर अब ठीक हैं और उनकी हालत स्थिर है। फिलहाल एक्टर के कई और टेस्ट भी किए जा रहे हैं। साथ ही कार्डियोवास्कुलर और गैस्ट्रो के डॉक्टरों की निगरानी में लगातार एक्टर का चेकअप भी किया जा रहा है। अस्पताल द्वारा जारी आधिकारिक बयान में कहा गया है कि राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता मिथुन चक्रवर्ती को दाहिने ऊपरी और निचले अंगों में कमजोरी की शिकायत के साथ सुबह नौ चालीस पर कोलकाता के अपोलो मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल के इमरजेंसी में भर्ती करवाया गया था। जारी बयान में आगे कहा गया है कि उनकी कई जरूरी जांच और ब्रेन के एमआरआई समेत रेडियोलॉजी जांच की गई है, जिसमें पता चला है कि उन्हें ब्रेन स्ट्रोक आया था। फिलहाल वे पूरी तरह से होश में हैं और अच्छी तरह से बातें कर रहे हैं और नरम आहार ले रहे हैं। अस्पताल की ओर से आगे कहा गया कि मिथुन चक्रवर्ती को कल सुबह भर्ती कराया गया था और उनका चिकित्सीय जांच की जा रही है।